हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में आज हम बनाने वाले एक सेंडविच जो हम मलाई से धाई से और इन सब वेजिस से मिलकर के बनाएंगे हम मैंने यहाँ पे एक शिमला मिचली है टमाटर एक हरी मेर्च गाजर और खीरा आप चाहे तो प्याज भी ले सकते हैं और चलिए आप क्वाटिटी गटा बढ़ा भी सकते हैं तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम इन वेजिस को बहुत बरीग-बरीग काट लेंगे यह देखीे मैंने सारी वेजिस बरीग-बरीग काट लीए और हूँ को मिक्स कर लिया है अब मैं इसमें यह थोड़ी सी दही और यह मलाई मिक्स करूंगी देखिए मैंने इसमें दही और मलाई डाल दिया अब हम इसमें थोड़े से मसाले आड़ करेंगे थोड़ा नमक थोड़ी मिर्च और बिल्कुल थोड़ी सी काली मिर्च अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम यह विक्षर ब्रेट में भरेंगे और टोस्टर में सेखेंगे आप इसे टोस्टर यह इलेक्ट्रिक टोस्टर में भी सेख सकते हो तवे पे भी सेख सकते हो मैं यहाँ पर अपना गैस वाला टोस्टर है उस पर सेकूंगी तो चलिए लगाते हैं ब्रेट के अंदर इस mixture को फ्रेंच ये बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही डेस्टी लगता है ये बहुत ही डेस्टी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस तरह से अप्लाई कर दिया हमने इसको देखिए मैं इस टोस्टर में बनाऊंगी अब इस सेंड्विच को हम इसमें लगा देंगे आपको आप्लाई करना है आप करिए नहीं करना आप मत करिए अब गैस ओन करते हैं और धीमी आज पर इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे अब देखिए फ्रेंड्स यह यहाँ से थोड़ा थोड़ा सीखना शुरू हो गया है अब हम इसको पलट देंगे यहसे ही इसको पलट पलट के दोनों तरफ से सेखेंगे ताकि यह अच्छा क्रिस्पी बन जाए यह देखिए फ्रेंड्स यहाँ से भी यह सिग्या है और यहाँ से भी बिल्कुल क्रिस्पी बना है यह देखिए अब हम गैस की फ्लेम आफ कर देते हैं और इसको पलेट में निकाल लेते हैं देखिए मैं कट करके दिखाती हूँ आपको मुह में पानी आ जाए यह ऐसी डिश है तो आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू